हेलो गाइस, मैं हूं प्रीति और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ students point. Well, जो सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं जो अपने Result का वेट कर रहे हैं, उनमें आप सब जानते हो कि Bcom प्रोग्राम का जो Result है वो ऑलरेडी अनाउंस्ड कर दिया गया था। मैंने उस पर ऑलरेडी वीडियो बनाया है कि Result कैसे चेक करना है, ठीक है। और जो बाकी के कोर्सेज़ हैं, जैसे कि आपका BA प्रोग्राम हो गया, Bcom honours हो गया, BA English Honours और BA Pol Science Honours, इनके Result के बारे में मैं इस वीडियो में आपसे डिस्कस करूंगी कि आपका जो Result है वो कब आएगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं BA प्रोग्राम के स्टूडेंट्स की। तो देखो, BA प्रोग्राम का Result हमेशा ही डिले आता है, आप सब जानते हो। जो फर्स्ट सेमेस्टर का भी जब Result आया था तो सबसे लास्ट में BA प्रोग्राम का Result जो है वो अनाउंस किया गया था, लमसम वन मंथ का गैप था उसमें, है ना। तो BA प्रोग्राम का जो Result है वो फ़िलहाल हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। BA प्रोग्राम का Result लास्ट में ही आएगा क्योंकि उसमें बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं। लमसम जितने स्टूडेंट्स टोटल कोर्सेज में होते हैं ना, वो सब मिला के अकेले BA प्रोग्राम में होते हैं। तो इस वजह से BA प्रोग्राम का Result जो है वो ऑफिशियली भी थोड़ा सा लेट अनाउंस्ड होता है, ऐसा स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग खुद भी बताता है, ठीक है। अब रह गई बात अदर कोर्सेज़ की, मतलब ऑनर्स वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनकी, चाहे वो Bcom ऑनर्स से हो चाहे BA ऑनर्स से हो, है ना। तो आप लोगों का जो Result है वो देखो with in a week announced कर देना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, धीरे धीरे करके, क्योंकि Bcom प्रोग्राम का Result आ गया है तो अब धीरे धीरे करके BA program, BA sorry BA political science honours, BA English honours और Bcom ऑनर्स, आप लोगों का Result भी धीरे धीरे करके अनाउंस कर दिया जाएगा। तो आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और एक बात और, आप लोग बार बार मैसेज कर रहे हैं कि मैम हमारा BA प्रोग्राम है, हमारा Result नहीं आया, Result शो नहीं हो रहा है, Result नॉट फाउंड बता रहा है, हमारा इंग्लिश ऑनर्स है, हमारा Result नॉट फाउंड बता रहा है। आप लोग कमेंट कर रहे हो वीडियो में जो मैंने Bcom प्रोग्राम के लिए बनाया है, तो उस वीडियो में मैंने ऑलरेडी बताया था कि अभी फ़िलहाल सिर्फ और सिर्फ Bcom प्रोग्राम का Result आया है सेकेंड सेमेस्टर का, बाकी कोर्सेज़ के Result अभी अनाउंस नहीं किए गए हैं। तो आप लोग परेशान मत हो, जब भी अनाउंस किया जाएगा Result मैं डेफिनेटली आप लोगों को टाइम टू टाइम इन्फॉर्म करते रहूँगी। बाकी फर्दर क्लासेस के लिए, अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी नोटिफिकेशन वगैरह रहते हैं आपके ऑफिशियल या फिर अनऑफिशियल या फिर क्लासेस रहती हैं आपकी, वो आपको टाइम टू टाइम हमारे चैनल के थ्रू मिलती रहे। हम पर्सनली भी क्लासेस प्रोवाइड करवाते हैं जो कि completely free of cost classes होती हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे, तो आप वहाँ से भी क्लासेस अटेंड कर सकते हो और ईज़िली अपने एग्ज़ाम्स दे सकते हैं आप लोग, ठीक है। रही बात थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन की, तो ऑब्वियस सी बात है जब तक Result नहीं आएगा तब तक आप लोगों के एडमिशन स्टार्ट नहीं होंगे। इसका रीज़न ये है कि थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर दोनों के सब्जेक्ट जो हैं वो एक साथ ही सेलेक्ट होते हैं जब थर्ड सेमेस्टर का एडमिशन होता है आप लोगों का, ठीक है, तो जब तक Result नहीं आएगा तब तक पॉसिबल ही नहीं है कि आप लोग थर्ड सेमेस्टर का आपका एडमिशन स्टार्ट हो जाए। तो थोड़ा सा वेट कर लो, जब सभी कोर्सेज़ के Result अनाउंस कर दिए जाएंगे उसके बाद ही थर्ड सेमेस्टर का एडमिशन पोर्टल भी स्टार्ट होगा। और जब भी स्टार्ट होगा मैं उसके लिए भी आप लोगों को अपडेट करती रहूँगी। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए जो कि स्पेशली आप लोगों के लिए बनाया गया है। जो अभी थर्ड सेमेस्टर में जाएंगे स्टूडेंट्स उनका सेपरेट टेलीग्राम ग्रुप है, उसको भी ज्वाइन कर लो आप लोग, ताकि वहाँ पे भी आप लोग आपस में भी डिस्कस कर पाओ और साथ के साथ आप टाइम टू टाइम अपडेट्स भी वहाँ से कलेक्ट कर पाओ। ऑलराइट, सो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही guys. So thanks for the watching this and best of luck all.